नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। इस वीडियो में बात करेंगे बेटा कि अगर आप CUET 2024 का एग्जाम देने जा रहे हो और आपने English language सेलेक्ट किया है, English language का एग्जाम देने जा रहे हो, तो क्या हो सकता है बेटा आपका syllabus, PYQ का ट्रेंड एनालिसिस, PYQ के एग्जाम्पल्स, एग्जाम पैटर्न और स्ट्रेटेजी बेटा क्या हो सकती है, इसके बारे में मैं अगली वीडियो में बात करूंगा कि स्ट्रेटेजी क्या हो सकती है इंग्लिश को टैकल करने के लिए, इंग्लिश को पढ़ने के लिए, ठीक है। बाकी यहाँ पे हम एग्जाम पैटर्न और बाकी चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो बेटा एग्जाम पैटर्न जानते हो, मोड क्या है, हाइब्रिड मोड पे होगा, इस बार कंप्यूटर बेस्ड भी होगा और पेन पेपर, पेन पेपर टेस्ट भी होगा, जो आपको ठीक लगता है आप उसको उठा सकते हो। टेस्ट पैटर्न क्या है बेटा, ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, एमसीक्यू होता है, ठीक है। मीडियम क्या होगा इंग्लिश के लिए, तो बेटा कोई मीडियम की बात होगी ही नहीं। टाइम ड्यूरेशन क्या होगा बेटा, 45 मिनट्स होगा, ठीक है। ये सारी चीजें हैं, ठीक है, जानते हो ऑलरेडी। डिटेल्ड syllabus की बात करें बेटा तो जो CUET है samarth dot A C dot in, तो ये बेटा बहुत काम चोरी करती है, बहुत काम चोर किया है इसने, काम चोरी वाला काम किया है, बस इतना छोटा सा syllabus लिख दिया है, लेकिन ये बेटा सच्चाई नहीं है। सच्चाई जो है ना पूरे syllabus की वो ये रही। reading comprehension से क्वेश्चन आता ही आता है हर साल, हर पेपर में, हर सेट में एक से दो आता ही आता है, reading comprehension आता ही आता है, ठीक है। इसके अलावा बेटा पैराजम्बल्स है। पैराजम्बल्स क्या होते हैं बेटा, सेंटेंस में उसको छोटे छोटे भाग में तोड़ देगा, उसको फिर रीअरेंज करके हमको नया सेंटेंस बनाना होगा, मतलब सेंटेंस का मीनिंग आना चाहिए, मतलब आना चाहिए। मिस स्पेल वर्ड्स आएंगे, सिनोनिम्स और एंटोनिम्स से आता है, इडियम्स एंड प्रोवर्ब से आता है, ठीक है, फ्रेजेस लिखा हुआ है प्रोवर्ब्स, ठीक है, इडियम्स एंड प्रोवर्ब से आता है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से, वॉइस से मतलब active passive voice, narration, direct और इनडायरेक्ट स्पीच, वर्ब से, टेंस से, एडजेक्टिव से, एडवर्ब, प्रीपोजिशन, मतलब कि बेटा basically parts of speech. Parts of speech कितने होते हैं, आठ होते हैं। नाउन होता है, प्रोनाउन होता है, एडजेक्टिव होता है, वर्ब होता है, एडवर्ब होता है, प्रीपोजिशन, कंजंक्शन और इंटरजेक्शन। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच पूरा ही पढ़ना एक तरह से मान के चलो। इसके अलावा बेटा आर्टिकल से, सेंटेंस से, बेसिक्स ऑफ grammar मतलब वही पार्ट्स ऑफ स्पीच हो गया, क्वेश्चन टैगिंग से आता है, क्वेश्चन टैग से आता है, क्लोज टेस्ट जिसको फिल इन द ब्लैंक्स बोलते हैं, जिसमें कुछ भी आ सकता है फिल इन द ब्लैंक्स में, एडवर्ब, एडजेक्टिव, ठीक है, नाउन, प्रोनाउन, कुछ भी। एरर डिटेक्शन, ठीक है, किसी सेंटेंस में क्या एरर है उसको पहचानने के लिए फ्रेजल वर्ब, वर्ब में ही आता है। figures of speech मतलब जिसको लिटरेरी डिवाइसेस बोलते हैं, जैसे बेटा एलिटरेशन होता है, ठीक है, हाइपरबोल होता है, सिमिली होता है, मेटाफर होता है, ये सब पहचानने के लिए आता है। लेटर राइटिंग से क्वेश्चन देखा गया है। और बेटा मिसलेनियस, मिसलेनियस में क्या हो सकता है, होमोफोन से क्वेश्चन, होमोग्राफ से, ठीक है, सिलेबल निकालने से या पंक्चुएशन मार्क से। तो मिसलेनियस मतलब पूरा का पूरा इंग्लिश grammar में जितनी चीजें होती हैं बेटा, vocabulary में जितनी चीजें होती हैं, हर एक चीज आपको पढ़ना ही पढ़ना है। तो इतना बेटा पढ़ना है तो हमको समझना आना चाहिए कि कौन सा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ज्यादा। तो ये है बेटा PYQ ट्रेंड एनालिसिस। जितने स्लॉट्स के पेपर हमारे पास आए थे उन सब का ये ट्रेंड एनालिसिस है। इसका चाहना तो स्क्रीनशॉट ले लेना। देखो reading comprehension से बारह क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन, तेरह क्वेश्चन, चौदह क्वेश्चन, कभी कभी ग्यारह क्वेश्चन कम भी हुआ है, ठीक है, लेकिन तेरह क्वेश्चन और चौदह क्वेश्चन सबसे ज्यादा है। तो चाहो तो बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, नहीं तो बेटा इसका पीडीएफ मैं Basic Siksha के टेलीग्राम चैनल पर भी अवेलेबल करा दूंगा, तो वहां से भी इसको देख सकते हो, ठीक है। अभी खत्म नहीं हुआ है, बाकी के topics का यहाँ पे है, ठीक है। देखो figure of speech से हमेशा नहीं आता है, ठीक है, figure of speech से हमेशा नहीं आता है। ऐसे ही बेटा यहाँ पे देखो मिस स्पेल वर्ड से स्पेलिंग से हमेशा नहीं आता है, ठीक है। तो जहां से आता है बेटा उसको ज्यादा ध्यान दो, जहां से नहीं आता उसको थोड़ा सा अगर वीक भी रहेगा तो काम चल सकता है। अब 2023 के PYQ के बेटा एग्जांपल्स देखो, ये एग्जांपल्स हैं, क्वेश्चन मैं सॉल्व नहीं करने जा रहा हूं, ठीक है, इतना बड़ा बड़ा क्वेश्चन नहीं पढ़ने जा रहा, ठीक है। ये कुछ एग्जांपल्स है बेटा, ये reading comprehension का है कि बड़ा सा कॉम्प्रिहेंशन दे देगा 300 से 350 वर्ड के बीच में, और फिर उससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछेगा एग्जाम में, ठीक है। तो इसको ध्यान से पढ़ना जरूरी है, समझना जरूरी है। इसका बेटा मोडाल से आ सकता है, ठीक है, मोडाल्स भी एक तरह से वर्ब भी होते हैं, ठीक है, ये भी देखो मोडाल से ही है। इसके बाद बेटा ये क्या है, ये है आपका पैराजम्बल्स। पैराजम्बल्स यानी कि इनको हमको रीअरेंज करना है और मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है, मतलब ऐसा वाक्य बनाना है बेटा जिसका कुछ अर्थ निकले, ठीक है। अच्छा, ये भी वही है, मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। फिर यहाँ पे बेटा करेक्ट स्पेलिंग फिनोमिनन से होता है, फिनोमिनोलॉजी, तो सी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। यहाँ पे भी बेटा देखो सिंड्रोम हो जाएगा सही आंसर। अच्छा, यहाँ पे स्क्वेलिट का आपको नियरेस्ट मीनिंग बताना है, मतलब ये सिनोनिम का क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अगला ये भी बेटा वेव है, सिनोनिम का क्वेश्चन हो गया। स्प्यूरियस, इसका अपोजिट मीनिंग बताना है, मतलब इसका एंटोनिम बताना है, तो ये एंटोनिम से क्वेश्चन हो गया, ठीक है। ये figures of speech हो गया, ठीक है। ये पोयम दिया हुआ है बेटा, यहां से आपको बताना है कि कौन सा figures of speech यहाँ पे यूज हुआ है। अब CUET 2022 का भी ट्रेंड एनालिसिस देख लो, ठीक है, और इसका भी स्क्रीनशॉट वगैरह ले लेना। तो यहाँ पे बेटा एक चीज जो मैंने नोटिस की है कि पहले पिछले साल जो था 2022 में बेटा, तो 2022 में ना reading comprehension से और ज्यादा क्वेश्चन आते थे। देखो सारे सेट में 18 क्वेश्चन है, इस बार 12 11 भी हैं, ठीक है, 13 हैं, 14 हैं, ठीक है। वर्बल एबिलिटी से देखो एक भी क्वेश्चन नहीं आता, पैरा जंबल से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते थे, मिस स्पेल वर्ड से देखो बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते थे तो कम हो गए, ठीक है। तो थोड़ा सा ट्रेंड एनालिसिस 2022 में एकदम अलग था, 23 में एकदम अलग है, ठीक है। तो ऐसे में क्या करना है, समझ जाना बेटा कि ज्यादा से ज्यादा पढ़ना है, ठीक है। अब ये 2022 के बेटा क्वेश्चंस है, ठीक है, इनको देख लेना। 2022 के PYQ बेटा ऑलरेडी ऐप पे अपलोडेड है, 2022 और 2023 का दोनों का PYQ Basic Siksha ऐप पे फ्री में अपलोडेड है, तो उनको आप पढ़ के अपनी इंग्लिश की preparation को और बेहतर कर सकते हो। और एक परफेक्ट स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए बेटा, इंग्लिश को हमको किस तरह से तैयार करना है, grammar के पोर्शन को, vocabulary को, हर एक चीज को किस तरह से तैयार करना है, इसके लिए एक डिटेल वीडियो आएगा चैनल पे, तो चैनल के साथ जुड़े रहे, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मैं आपको बताऊंगा डिटेल में किस तरह से इंग्लिश में, लैंग्वेज में आप अपने आप को बेहतर कर सकते हो और ज्यादा मार्क्स स्कोर कर सकते हो। देखो एंटोनिम से क्वेश्चन है, इडियम्स एंड फ्रेजर से है, ठीक है, रिलेटिंग वर्ड से, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से है, figures of speech से, फिल इन द ब्लैंक्स यानी कि क्लोज टेस्ट हो गया ये, ठीक है। क्रैश कोर्स ब्रह्मास्त्र बैच 3.0, ठीक है, Basic Siksha का तीसरा साल लगातार बेमिसाल, तो बेटा क्रैश कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो, इंग्लिश को और डिटेल में पढ़ सकते हो, या बाकी पूरी अपनी CUET की तैयारी को बहुत अच्छे से कर सकते हो। Basic Siksha के साथ जुड़े रहें, पढ़ाई करते रहें मन लगाकर। मिलते बेटा किसी और वीडियो में किसी और इंफॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट।